दुख हो रहा है कि हम इस टीम से 2-0 से हार गए। यार आप देखो, खुद ब खुद देखो कि इंडिया ने टेस्ट मैच को टी ट्वेंटी बना दिया, और जब तक rohit sharma खेले थे ये टेस्ट मैच नहीं था, टी टेन का मैच था, दस दस ओवर का, कि 3 ओवर के अंदर इन्होंने 50 रन करके रिकॉर्ड भी बनाया। जैसे ही rohit sharma आउट हुए तो ये टी ट्वेंटी मैच बन गया। इससे आप अंदाजा लगाए अभी क्या क्रिकेट चल रही है। और
आ, जिस तरह हम हारे हैं अभी बांग्लादेश के खिलाफ, इंडिया हरा रहा है बांग्लादेश को, तो कुछ लगता है आपको जो 7 तारीख से टेस्ट सीरीज शुरू हो रही है पाकिस्तान कुछ कमबैक कर लेगा अगेंस्ट इंग्लैंड? सर
आज सुबह से देखें कि इंडिया ने मास्टर क्लास क्रिकेट खेली है, जहां rohit sharma का वो वन हैंडेड कैच हो, वो मोहम्मद सिराज का एथलेटिसिज्म से भरा हुआ वन हैंडेड कैच हो, या जसप्रीत Bumrah की बॉलिंग हो, और उसके बाद फिर rohit sharma और yashasvi jaiswal के लिए तो लफ्ज ही कम पड़ जाते हैं जिस इंटेंट से वो निकल कर आए हैं। ऐसी इंटेंट भाई साहब इंग्लैंड में भी आपको नहीं दिखती है। ये जो बैज़बॉल गिरी है ना, ये वाली आपको इंग्लैंड जो 3 ओवरों में हशर और नशर बिगाड़ा है हसन महमूद का और खालिद अहमद का, rohit sharma और जायसवाल ने, कि शंतु भी तीसरे ओवर में बैकफुट पे हो गया, उसने बोला भाई ये मेरे हाथ देख लो, हमसे तो ना हो पाएगा।
यहाँ पे किसी को ना मतलब, अ, माजरत के साथ मैं ये अल्फाज अदा कर रही हूँ कि कोई ये नहीं सोचता कि हमने आगे, हम तो मुल्क के लिए खेल रहे हैं ना, हमने तो क्रिकेट को आगे प्रमोट करना है।
खुशी नहीं होती तरक्की करते किसी को खुश, हाँ बिल्कुल।
हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि हम सेल्फ प्रमोटिंग को अहमियत देते हैं, हम एज अ टीम नहीं चल रहे हैं। अभी आप बांग्लादेश को भी अगर देखते हैं, अगर वो पाकिस्तान से पाकिस्तान के मैदानों में जीत कर गए हैं तो वो टीम, टीम थी, क्यों वो वहाँ इंडिया में परफॉर्म नहीं कर पा रही? क्योंकि आगे से वो भी टीम जो है वो जेलिन है, वो सब एक दूसरे को रिस्पेक्ट कर रहे हैं, ओन कर रहे हैं, कैप्टन की इज्जत कर रहे हैं, उनसे उनकी बात मान रहे हैं, उनके गुस्से को गुस्सा समझ रहे हैं। यहाँ पर क्या है कि कैप्टन कुछ कह रहा है, उसको इग्नोर किया जा रहा है, उसकी बात को अहमियत ही नहीं दी जा रही है।
ये जायसवाल और rohit sharma क्या खा के आते हैं और ये क्या बुलाए हैं? 3 ओवर में 50 कर देते हैं, 10 ओवर में 100 कर देते हैं, 12 ओवर में 120 कर देते हैं। इन्हें ना डर लगता है ना खौफ लगता है। और ये किस प्लेनेट के हैं और कहां से लाए हो भाई ये, और कहां से लाए हो इंडिया वालों? तौबा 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 तौबा, ऐसी क्रिकेट कभी देखी नहीं। कितने रन? 23 रन। बॉलें कितनी है? 10-11 बॉलें। छक्के कितने हैं? 3। कौन है, कौन है? rohit sharma सेल्फलेस, कोई जाती एम्बिशन नहीं, कोई पर्सनल ईगो नहीं, कोई पर्सनल मैं मैं नहीं, सिर्फ टीम।
फास्ट 3 ओवरों में 50, मजाक है ये? ये क्या चल रहा है? ये इतना, इतना कौन मारता है यार? ये कोई तरीका कार है इस तरह की धुलाई का? 3 ओवरों में 50, ये टी ट्वेंटी चल रहा है, ये टी टेन चल रहा है, ये टेस्ट चल रहा है, ये क्या चल रहा है भाई? ये क्या मैच क्या चल रहा है? 3 ओवरों में 50, ओए होए होए होए, और फिर 10 ओवरों में 100 कर दिया। तो ये तो भाई साहब टी ट्वेंटी वाला, पहले टी टेन के हिसाब से 3 ओवरों में 50, और फिर अगली जो बारी है वो टी ट्वेंटी वाला 10 ओवरों में 100, वो भी अच्छी टीमें करती है 10 ओवरों में 100, टी ट्वेंटी में भी 10 में 100, हमसे तो नहीं होता। तो अभी पता चल गया कि हाँ जी, वेयर do we stand.
तमाम, अ, बॉलर्स ने विकेट्स ली हैं, सब ने अपना जो है ना पूरा पूरा शौक पूरा किया है। जसप्रीत Bumrah जिन्होंने 3 विकेट्स ली हैं, अश्विन जिन्होंने 2 विकेट्स ली हैं, सिराज की 2 विकेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सिराज बहुत देर से कोशिश कर रहे थे कि कहीं ना कहीं से विकेट्स निकाल सकें और फाइनली द डे केम कि उन्होंने 2 विकेट्स, अ, सिराज।
जैसा कि हाइलाइट्स में आपने देख लिया है कि इंडिया और बांग्लादेश के दरमियान जो सेकंड टेस्ट मैच का आज तो चौथा रोज़ ख़त्म हुआ है, तो इंडिया ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिखाई है, बैट के साथ भी और बॉलिंग के साथ भी और बल्ले के साथ भी बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिली है। इंडियन टीम ने शानदार 300 रन बना लिए हैं और अभी भी उनकी टीम जो है वो खेल रही है और उन्होंने जो है वो बांग्लादेश की टीम को दो सौ तैंतीस रन पर ऑल आउट कर दिया था और अब बांग्लादेश की टीम जो है वो बॉलिंग कर रही है और शानदार परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं इंडिया के यंग खिलाड़ी। इसमें शुभमन गिल की अच्छी बैटिंग देखने को मिली है। yashasvi jaiswal ने इक्यावन रन की शानदार बहत्तर रन की इनिंग खेली है।
शर्मा ने कप्तान वाली इनिंग्स खेल के स्टार्ट किया बगैर डरे।
kl rahul अड़सठ रन पर खेल रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिली है।
उसके बाद जो जायसवाल ने काम किया, जिस तरीके से जायसवाल ने परफॉर्मेंस करके दिखाई है, ये होती है ना बात, इसको कहते हैं टीम। दिल खुश हुआ, मतलब कि एटलीस्ट एफर्ट तो डाले हैं ना, हार नहीं मान के बैठ गए। यकीन करें कि पाकिस्तान की टीम 20 साल के बाद भी ना अगर यही सिचुएशन होगी, पाकिस्तान की टीम ने बताऊं क्या करना है, पाकिस्तान की टीम ने कहना 3 दिन जाया हो गए, अब तो ये ड्रॉ ही होगा, चलो यार अपनी एवरेज सही कर लेते हैं। ओ भाई मैच जीता जा सकता है, नीयत होनी चाहिए। अगर आपकी नीयत होगी मैच जीतने की तो आप जीतोगे, फिर चाहे 2 दिन का टाइम क्यों ना हो। सिंपल सिनेरियो इंडिया के लिए हो गया है, बोर्ड के ऊपर लगाएं साढ़े तीन सौ चार सौ, बांग्लादेश को बैटिंग करवाएं, 150 बांग्लादेश से चेज नहीं होना, बांग्लादेश ने फुड़क जाना है। ये होती है क्रिकेट कि आप आखिरी दिन तक अब फाइट होगी। ये टेस्ट मैच आखिर का टेस्ट मैच होने जा रहा है, ये टेस्ट मैच सारे रिकॉर्ड तोड़ेगा, क्योंकि किसी को उम्मीद ही नहीं थी, किसी को एक परसेंट भी उम्मीद नहीं थी कि इस टेस्ट मैच में रिजल्ट आएगा। लेकिन किस तरीके से भारत ने इस मैच का रुख पलटा है, किस तरीके से भारत ने इस मैच को एक न्यू शक्ल दी है, ये है क्रिकेट। कि आप ये देखें कि इंडिया बगैर आखिरी इनिंग्स में बारी लिए एक इनिंग्स के बलबूते के ऊपर मैच जीतने जा रहा है।
कि अगर हमारे पेसर या मुकाबले में लगे रहेंगे, इतना बुरा फेंटा, इतना बुरा फेंटा, तोबा तोबा तोबा, सवाब की तरह मारा है। वो कहते हैं ना पुण्य समझ के, सवाब समझ के मारा है यहाँ के, नहीं जी बड़ा कोई सवाब मिल रहा, मारो, इतना मतलब बुरा हाल। और ये नहीं कि कोई फ्लूक शॉट्स हैं या कोई तुक्के हैं, प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट्स हैं, प्रॉपर इंटेंट आपको नजर आ रही है। ये होती है टीम जो मुल्क के लिए खेलती है, ये होते हैं इंडिविजुअल्स जो मुल्क के लिए खेलते हैं। yashasvi jaiswal आज 50 बना सकता था, yashasvi jaiswal यहाँ आंखें बंद करके फास्टेस्ट 100 भी शायद ब्रेंडन मैकलम का 54 बॉलों में जो रिकॉर्ड है वो भी तोड़ सकता था, लेकिन वो मुल्क के लिए खेलता रहा कि भाई साहब what it is required for the team, I will just gonna play exactly like that. कौन 72 पे आके इंटेंट दिखा के अपना विकेट गिरा देता है, वो भी टेस्ट क्रिकेट के अंदर, वो भी early on in his career.
वो yashasvi jaiswal वहां सिंगल डबल करना शुरू कर देता है, लेकिन उसको पता है अब इस टेस्ट मैच में टाइम नहीं है। इंडिया का मुकाबला यहाँ बांग्लादेश से नहीं, इंडिया का मुकाबला यहाँ टाइम से है। शायद बांग्लादेश जो ओपोनेंट टीम है यहाँ टीम बदल के अब यहाँ टाइमिंग की टीम बन चुकी है, क्योंकि वक्त से मुकाबला आप कैसे करेंगे। सो भाई साहब, brilliant brand of cricket and this is why India is one of the top team sitting right up on the front. ये वाली आपको नेचर ना ऑस्ट्रेलिया में दिखती है ना इंग्लैंड में दिखती है, और उसके अलावा तो फिर कोई और टीम बची नहीं टेस्ट क्रिकेट के अंदर। इसलिए इंडिया को इतना आ-, आगे अहेड माना जाता है, इसलिए उनकी तारीफ की जाती है, क्योंकि क्रिकेट आपके सामने। आज इस विकेट के ऊपर सुबह आके 126 बॉल 126 रन देके 7 विकेट।
हैट्स ऑफ जी, इस तरह की हिटिंग फैबुलस किस्म की इंटेंट के साथ rohit sharma the captain and Jaiswal, what a cricketer he is, fearless. ये होता है टीम के लिए खेलना। तो मैच में इस तरह की धुलाई, ऐसी धुलाई, ओहो अनबिलीवेबल। ये भाई साहब टेस्ट क्रिकेट में हमने ये दिन देखने थे कि टेस्ट क्रिकेट में इस तरह की धुलाई, ओहो हो अनबिलीवेबल किस्म की हिटिंग। और ऐसा इंटेंट तो मुझे पता था कि टीम इंडिया दिखाएगी, टू बी वेरी ऑनेस्ट। पिछली वीडियो में मैंने आपसे बोला कि 5-6 के रन रेट से इंडिया को खेलना चाहिए और खेलेगा इंडिया, 5 और 6 के रन रेट से खेलेगा, लेकिन यहां तो 10 के रन रेट से चल रहा है हिसाब किताब। हर ओवर में 9 10 9 10 6 6 7 7 फील्डर ये टी ट्वेंटी में नहीं लगाते। टी ट्वेंटी में तो चलो फिर भी कंपल्शन होती है ना कि दायरे के अंदर आपने 4 फील्डर तो डाल ही डालने हैं, तो यहाँ पे तो है भी नहीं वो 7-7 फील्डर, 7-7 फील्डर जो हैं वो शुरू के ही ओवर है, 5-7 ओवर है, सारे के सारे बिल्कुल दीवार पे लगे हुए हैं, सारे के सारे बाउंड्रीज के साथ लगे हुए हैं। क्या हाँ जी, यहाँ पे जो आप बाउंड्री पे खड़े हो जाएं, किसी ना किसी तरीके से चौके बचाओ, किसी ना किसी कहते सिंगल की खैर है, इनको अगर सिंगल करनी है तो करने दो, चौके बचाओ किसी ना किसी तरीके से। तो 6-6 7-7 फील्डर अभी लगे हुए हैं बिल्कुल दीवार।
तो हम आपको बताते जाएं कि इंडिया और बांग्लादेश के दरमियान जो सेकेंड टेस्ट मैच है उसका आज चौथा दिन मुकम्मल हो चुका है और इंडिया की बहुत ही शानदार बल्लेबाजी हमें देखने को मिली है, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिला है। पहले बॉलिंग के साथ अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, बाद में बल्लेबाजी के साथ अपने जौहर दिखाए हैं, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई है इंडियन टीम ने। बॉलिंग की अगर बात करें तो इंडिया के बॉलर्स ने शानदार परफॉर्मेंस दिखाई है। Bumrah ने 3 विकेट्स हासिल किए हैं, आकाशदीप ने अच्छी बॉलिंग की है, इस तमाम प्लेयरों ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई है। बैटिंग की अगर बात करें तो yashasvi jaiswal की शानदार बल्लेबाजी देखने को मिली है, जिन्होंने 51 गेंदों पर 72 रन की शानदार इनिंग खेली है। और इसके बाद rohit sharma जल्द आउट हो गए और शुभमन गिल 39 रन बना सके और उसके बाद जो है वो virat kohli ने 47 रन बनाए हैं। kl rahul अभी 70 रन बनाकर नॉट आउट खेल रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं और इंडिया की लीड जो है वो 60 रन की हो चुकी है। अभी जो है वो आज का दिन मुका ख़त्म हो चुका है। इंडिया अगर आते ही पहले सेशन में जो है वो 5-10 ओवर खेल कर तेज़ बैटिंग करके अगर उनको बैटिंग देता है तो वो एक अच्छे टोटल को सेट कर पाएंगे।